तो hello guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं banknifty और निफ्टी के लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या लेवल्स रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर शिफ्ट हो रहा है, कल का banknifty का मोमेंटम क्या रहेगा, कल एक्सपायरी है तो जैकपॉट ट्रेड ऑप्शंस में कौन सा बन रहा है banknifty के लिए, और परसों निफ्टी की एक्सपायरी है। सो इन सब के ऊपर हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और मेरे चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं, उनको मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पर निफ्टी, banknifty, फिन निफ्टी के ऑप्शंस एनालिसिस के ऊपर वीडियोस बनाती हूँ। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। इसके साथ साथ आपको मेरे चैनल के ऊपर educational videos, technical analysis, option chain analysis, indicators के ऊपर वीडियोस मिलते जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके भी जाना, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो, अभी स्टार्ट कर लेते हैं banknifty का एनालिसिस। तो कल का वीडियो जो मैंने यूट्यूब पे डाला था उस पर मैंने क्या कहा था, तो वो बातें हम लोग पहले एक बार रिपीट कर लेते हैं। अगर आपने नहीं देखा है, अगर आपको मेरे बातों को क्रॉस वेरिफिकेशन करना है कल के वीडियो के साथ तो आप वो कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था banknifty ने क्लोजिंग यहाँ पर दी है, तो आज के जो चांसेस थे वो निफ्टी बैंक के अपसाइड के ओपनिंग के थे। ये मैंने आपको कहा था कि 800 के तरफ banknifty ओपनिंग कर सकता है, इसके चांसेस 80% बने हुए हैं, ये भी बात मैंने आपको कही थी। और फिर यहाँ से हमें सीधा अपसाइड के लिए नहीं जाना है, ये भी बात मैंने बताई थी कि 45,800 के पास ओपनिंग के बाद सीधा सी साइड में एंटर मत करो। यहाँ से क्या हो सकता है, यहाँ पर ओपनिंग करने के बाद banknifty एक गिरावट दिखाएगा 45,550 के तरफ, और जब तक ये लेवल नहीं टूटेगा पी साइड में एंटर मत करना। यहाँ से banknifty 45,200 तक गिरा था, कितना पॉइंट्स का फॉल हुआ, 300। आज के पी के अंदर जो जैकपॉट लगा है वो भाई क्या ही बताए। इसके साथ साथ मैंने एक और बात आपको कही थी कि 550 के पास सपोर्ट है तो एक बारी निफ्टी बैंक यहाँ से जरूर अपसाइड के लिए जाएगा। तो एक फॉल करने के बाद 500 के तरफ से निफ्टी बैंक जो है वो हमें अपसाइड के लिए 700 के तरफ जाता हुआ फिर से दिखाई भी दिया। यानी कि यहाँ से जो कल मैंने आपको बात बताई थी वो आज सारी की सारी प्रूफ हो गई, और बहुत सारे लोगों ने इस पे ट्रेड भी किया है लेवल्स के पास और उनका बढ़िया प्रॉफिट भी हुआ है, उनके सारे मैसेजेस मेरे पास है। तो ये बातें आज की हो गई। अभी यहाँ से आगे क्या, अभी देखिए निफ्टी बैंक ने देखिए हायर हाइज फॉर्मेशन कंटिन्यू रखा हुआ है आज भी। आज निफ्टी बैंक 45,950 से काफी करीब था। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ये लेवल अचीव करने के पास है निफ्टी बैंक, तो 900 के पास जैसे आया एक, अ, फॉल हमें देखने को मिला और डेज लो से 300 पॉइंट्स का फॉल था, वो फॉल रिकवर करते हुए अभी देखिए 45,511 के पास आकर बंद हुआ है, सिर्फ 59 माइनस पॉइंट्स है। यानी कि ये तो बात पक्की हो गई कि बुल्स यहाँ पर एक्टिव ज्यादा है। ये गिरावट थी प्रॉफिट बुकिंग की, क्योंकि निफ्टी बैंक अपने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के पास पहुंच गया, लोगों ने यहाँ से अपनी पोजीशन निकालना ही सही समझा और यहाँ से हमें एक प्रॉफिट बुकिंग जो है वो निफ्टी बैंक के अंदर देखने को भी मिली। अभी यहाँ से आगे कल के लिए क्या होगा, कल एक्सपायरी है बट ऑब्वियस एक अच्छा खासा मूव हमें देखने को मिलेगा, जैकपॉट ट्रेड मिलेगा। आज मैंने पब्लिक टेलीग्राम चैनल के ऊपर एक ट्रेड डाला था, अगर आपने मिस किया है तो आपने बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिस कर लिया है, क्योंकि यहाँ पर बैंक निफ्टी के ट्रेड के अंदर, पी के ट्रेड के अंदर हमें 45,900 पी के ट्रेड के अंदर एक अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। 200 से 250 पॉइंट्स का प्रॉफिट आज हमें उस ट्रेड के अंदर हुआ है। तो वो ट्रेड भी जाकर आप चेक कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने फ्री टेलीग्राम चैनल की लिंक प्रोवाइड की है। ऐसे ही रोज एजुकेशनल ट्रेड आपको मिलते जाते हैं फ्री टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो वहां पर जरूर ज्वाइन करना। जो भी लाइव मार्केट में सारी अपडेट्स चाहते हो वहां पर आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। वही मेरा ऑफिशियल चैनल है, उसके अलावा कोई भी चैनल नहीं है। और अगर आप प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो तो उसी चैनल पे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसी चैनल के ऊपर आपको मेरे प्रीमियम ग्रुप के बारे में सारी डिटेल्स मिलेंगी। आपको वहाँ पर मेरा एक पर्सनल व्हाट्सएप कांटेक्ट भी मिलेगा, आप वहाँ पर मुझे क्वेरीज पूछ सकते हो, प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट्स भेज सकते हो। आपको वहाँ पर मुझे प्रीमियम ग्रुप में कैसे ज्वाइन होना है, पेमेंट के स्क्रीनशॉट आप वहाँ पर उस नंबर के ऊपर भेज सकते हो। उसके अलावा और कोई भी मेरा चैनल नहीं है, कोई भी मेरा और नंबर नहीं है। जो मेरे चैनल के ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसी चैनल के ऊपर जो नंबर प्रोवाइडेड है वही मेरा नंबर है और सिर्फ व्हाट्सएप ही अलाउ है, व्हाट्सएप मैसेज अलाउ है, कॉलिंग अलाउड नहीं है। तो ये बात मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, तो आप वहां पर भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। अभी ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर क्या सिनेरियो बन रहा है। कल हमने देखा, अ, कि यहाँ पर 45, 500, 600 के पास एक, अ, ज्यादा हमें रेजिस्टेंस दिख रहा था और ये रेजिस्टेंस ब्रेक करने के बाद निफ्टी बैंक जो है वो हमें यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। अभी क्या सिनेरियो है यहाँ पर ये देख लेते हैं। तो कॉल साइड से पहले देख लेते हैं। तीन लेवल्स देखिए, लगातार तीन लेवल्स 600, 700, 800। कॉल राइटिंग 1 लाख में है, इसके बाद 1 लाख की है सीधा 46,500 के ऊपर। सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो है वो two lakh eighty four, two lakh seventy three, two lakh ninety two. तो फिलहाल 500 के ऊपर तो निफ्टी बैंक सस्टेन है, क्योंकि यहाँ पर देखिए 25,000 कॉन्ट्रैक्ट्स की हमें एग्जिट भी हुई दिख रही है और यहाँ पर 92,000 कॉन्ट्रैक्ट्स की राइटिंग है कॉल साइड में। यहाँ से अभी अगर देखें तो 45,500 टूटने के कगार पे बना हुआ है। तो अगर कल की मैं बात करूं तो अगर बैंक निफ्टी 45,500 से नीचे रहा तो निगेटिवनेस बढ़ेगी। और अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए देखिए रेजिस्टेंस 600 के ऊपर है, 700 के ऊपर है, 800 के ऊपर, ये तीनों लेवल रेजिस्टेंस है, यानी कि ये तीनों लेवल के पास कहीं भी अटक सकता है बैंक निफ्टी। तो अपसाइड के लिए फिलहाल 45,800 तक चांसेस है अगर फ्लैट ओपनिंग होती है और धीरे धीरे निफ्टी बैंक अपसाइड के लिए बढ़ता है तो 600, 700, 800 का लेवल अचीव होता है। लेकिन इसके अलावा अगर देखें तो सामने पुट साइड में 2,51,000 का ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट है और सबसे ज्यादा जो पुट राइटिंग हुई है 48,000 की हुई है, 45,000 के लेवल के ऊपर। तो देखिए पुट साइड में हमें सपोर्ट जो है वो सीधा मिल रहा है 45,000 के ऊपर और रेजिस्टेंस जो है वो 500, 600, 700 के पास मिल रहा है। तो अभी यहाँ पर तो कैसे तैसे सस्टेन हुआ है बैंक निफ्टी, लेकिन अगर सीधा यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा तो बैंक निफ्टी अटक जाएगा, ना ही रेंज, ना ही पी साइड में प्रॉफिट होगा, ना सी साइड में होगा, सिर्फ रेंज बाउंड होगा। तो यहाँ से बैंक निफ्टी क्या कर सकता है कल के सेशन में, कल एक्सपायरी है तो 45,500 इससे नीचे जाएगा कहाँ तक, 45,100 और 45,000, 45K के तरफ, यानी कि 45,000 और 100, इस रेंज में बैंक निफ्टी एक फॉल हमें दिखा सकता है कल के सेशन में, और फिर जाकर यहाँ से एक रिकवरी मिलेगी टुवर्ड्स 500 या फिर 400 या फिर 600 तक भी बैंक निफ्टी फिर जा सकता है। क्योंकि यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस स्टिफ है तो बैंक निफ्टी को सीधा जाने नहीं मिलेगा और बैंक निफ्टी सपोर्ट लेकर अगर आता है तो यहाँ से 46,000 की तरफ फिर हमें आगे आने वाले एक्सपायरी में निफ्टी बैंक जाता हुआ दिखाई देगा। तो फर्स्ट चांसेस जो बैंक निफ्टी के बने हुए हैं वो कल के लिए थोड़ा डाउन साइड मोमेंटम के है।
वहां से सपोर्ट लेकर, तो देखिए सपोर्ट पहले हम लोग बात कर लेते हैं। अभी 511 के पास है, तो यहाँ से जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो 45, 350 एंड सिक्स, थ्री, थ्री सिक्सटी के पास है। तो 350 एंड 360 ये अगर सपोर्ट निफ्टी बैंक होल्ड करता है तो रिकवरी यहाँ से ही होगी, लेकिन अगर ये सपोर्ट नहीं होल्ड करता है तो सीधा जाएगा 45 100 के पास और फिर जाके हमें एक रिकवरी जो है वो हमें बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिलेगी। यानी कि फर्स्ट हाफ के अंदर निफ्टी बैंक थोड़ा बहुत फॉल हमें दिखा सकता है। यहाँ से जो रिकवरी मिलेगी वो आगे चलकर बैंक निफ्टी के लिए फायदेमंद रहेगी, आगे के एक्सपायरी के लिए भी। तो जो लोग लॉन्ग के बारे में सोच रहे हैं अभी स्टॉप कीजिएगा, एक फॉल एक्सपेक्टेड है बैंक निफ्टी के लिए। तो अगर निफ्टी बैंक आज के लो के नीचे निकल जाता है, देखिए 350 के नीचे निकल जाता है या फिर 200 के नीचे निकल जाता है, तो डेफिनेटली आप समझ ही लीजिएगा 45,050 एंड 100 के रेंज में जरूर जाएगा ही जाएगा। सो अभी हमें पुट साइड में कब एंटर करना है? 511 के पास क्लोजिंग आई है। बैंक निफ्टी अगर कल 45 430 से नीचे जाता है तो ही पी साइड में एंटर कीजिएगा। फर्स्ट टारगेट 45 350 200 का लेवल रहेगा। यहाँ पर अपना प्रॉफिट सेफ ट्रेडर जरूर बुक कर लीजिएगा। इससे नीचे रिस्की ट्रेडर्स जाइएगा 45 110 के तरफ। नेक्स्ट टारगेट 110 का लेवल रहेगा निफ्टी बैंक के लिए डाउन साइड के। तो जब तक ये लेवल टूट नहीं जाता है, इस लेवल के नीचे at least 5 to 10 minutes Nifty bank sustain नहीं करता है, पी साइड में एंटर नहीं करना है। वही अपसाइड में कब जाना है, क्योंकि अभी देखिए 511 के पास तो क्लोजिंग मिली है। अगर कल बैंक निफ्टी 45, 650 और 700 इस रेंज के ऊपर टिक जाता है तो ही अपसाइड के लिए जाना मेरे हिसाब से तो सही रहेगा। अदरवाइज अगर आप यहाँ से जाओगे और 600 के पास जाकर, 650 के पास जाकर बैंक निफ्टी रिवर्स हो जाएगा तो आपको सिर्फ 100 पॉइंट्स का प्रॉफिट, मतलब वो मूवमेंट मिलेगा, और ऑप्शंस में तो 30-40 पॉइंट्स ही मूवमेंट होंगे। तो अगर एक अच्छा मोमेंटम चाहते हो, जैकपॉट ट्रेड चाहते हो, तो आपको वेट करना होगा इस लेवल के ऊपर बैंक निफ्टी को सस्टेन करने में, तभी सी साइड में एंटर कीजिएगा। अप साइड के लिए फर्स्ट टारगेट 45 850, सेकेंड टारगेट 45 930 का लेवल रहेगा बैंक निफ्टी के लिए। सो जो लेवल्स बताए हैं बैंक निफ्टी के लिए अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होंगे तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी हमने बात कर ली बैंक निफ्टी की, निफ्टी की अभी बात कर लेते हैं। तो निफ्टी ने वही जैसे मैंने कल आपको कहा था कि अगर निफ्टी 950 930 के ऊपर सस्टेन होता है तो 20,100 तक डेफिनेटली जाएगा। और आज का हाई देखिए 20,100 अचीव हो चुका है। मैंने कल वीडियो में क्लियरली कहा था निफ्टी बैंक यहाँ से हमें 20,050 और 100 के रेंज में नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में जाता हुआ दिखाई दे सकता है और फिर जाकर एक फॉल एक्सपेक्टेड है, क्योंकि ये जो रैली हुई है ये तो जाएगी जाएगी अपसाइड के लिए। अभी देखिए अभी यहाँ से क्या हो सकता है, तो उससे पहले ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर नजर डाल लेते हैं। तो कॉल साइड में देखिए निफ्टी की एक्सपायरी 14 सितंबर को है, ये बात का ध्यान रखिएगा। कॉल साइड में two lakh thirty five thousand का ओपन इंटरेस्ट 20,100 के ऊपर बना हुआ है। अस्सी हजार की कॉल राइटिंग हुई है यहाँ पर। तो यहाँ से अगर देखें तो बीस हजार के पास वन लाख नाइन्टी टू का ओपन इंटरेस्ट है कॉल साइड में और सामने वन लाख थर्टी फाइव का है। तो इसके आसपास तो बंद हुआ है कल के जैसे ही, लेकिन बीस हजार अभी भी अचीव नहीं हुआ है क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड एक स्टिफ रेजिस्टेंस लेवल है और यहाँ से सीधा ऊपर जाना निफ्टी बैंक के लिए, निफ्टी के लिए थोड़ा इम्पॉसिबल है। तो अगर निफ्टी यहाँ से फॉल दिखाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पर है, तो one lakh sixty seven thousand का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर बना हुआ है नाइनटीन नाइन हंड्रेड के पास और वन लाख फिफ्टी फोर का है नाइनटीन सिक्स हंड्रेड के ऊपर। सबसे ज्यादा पुट राइटिंग देखने को मिल, देखे तो यहाँ पर थर्टी एट थाउजेंड की है और ट्वेंटी फोर थाउजेंड की है। तो पुट साइड में उतने ज्यादा हमें मूवमेंट नहीं दिखने, देखने को मिल रहे हैं। तो अगर यहाँ से फॉल हुआ तो निफ्टी बैंक भारी नीचे गिरेगा, लेकिन जैसे मैंने कहा है जब तक क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 800 और 900 के ऊपर निफ्टी बैंक निफ्टी सस्टेन कर रहा है, निफ्टी के 20,000 के ऊपर जाने के चांसेस उतने ही बने हुए हैं। तो कल के लिए अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस तो 20,100 के पास है। अगर ये रेजिस्टेंस क्लियर होता है तो नेक्स्ट 20,200 की तरफ निफ्टी बढ़ेगा, लेकिन उसके लिए निफ्टी को जो है वो एटलीस्ट 20,050 के ऊपर सस्टेन करना होगा, तब हम लोग अपसाइड के लिए निफ्टी को 20,200 एंड 300 के तरफ जाते हुए देख सकते हैं। अदरवाइज यहाँ से देखें तो यहाँ से एक फॉल जो है वो हमें 19,800 के तरफ निफ्टी के अंदर आता हुआ देखने को मिल सकता है। सो निफ्टी के लिए कल के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स क्या रहेंगे, 19,930, जब तक ये सपोर्ट नहीं टूटेगा डाउन साइड के लिए मत जाओ। ये सपोर्ट टूटने के बाद 19,850 एंड 19,810 यहाँ तक निफ्टी गिर सकता है। तो यहाँ से एक अच्छा खासा पीई का ट्रेड अगर आप लेते हैं तो आपको जैकपॉट बन सकता है। इसके साथ साथ अपसाइड के लिए कब जाना है, 20,050। जब तक इस लेवल के ऊपर एटलीस्ट 5 टू 10 मिनट्स के लिए निफ्टी सस्टेन नहीं होता है नहीं है तब तक मत जाओ। अगर हो जाता है तो अपसाइड के लिए फर्स्ट टारगेट 20,110, सेकेंड टारगेट 20,160, 180 का लेवल रहेगा निफ्टी 50 के लिए। तो ये निफ्टी के लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल से जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हेल्पफुल हो सके। सो, अगर वीडियो पसंद आया है, यहाँ तक देखा है तो लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना और यहाँ पर अगर आपको कुछ भी डाउट है इसके अलावा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, या फिर जो मैंने आपको पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट के बारे में बताया है जो कि मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल के ऊपर है, वहां पर आप मुझे पूछ सकते हैं। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.